हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सभी लोग ठीक होंगे। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आपके Fresh Admission के बारे में। IGNOU ने आपके जुलाई 2022 सेशन के लिए जो एडमिशन की प्रक्रिया है उसे स्टार्ट कर दिया है। तो दोस्तों आइए आज की इस वीडियो में हम जानेंगे जुलाई 2022 सेशन के एडमिशन के बारे में कि आपके एडमिशन की फ़ीस क्या है, कौन-कौन से प्रोग्राम IGNOU आपको ऑफर कर रहा है इस सेशन में, आपकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है और आपको कैसे एडमिशन लेना है। तो दोस्तों आइए बिना देरी करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों IGNOU ने जुलाई 2022 सेशन के लिए एडमिशन की प्रक्रिया स्टार्ट कर दी है। जैसा कि आप यहाँ पर IGNOU की ऑफिशियल वेबसाइट पर आते हैं, आप यहाँ पर एडमिशन पोर्टल पर देख रहे हैं कि आपके जो जुलाई 2022 सेशन के जो एडमिशन की प्रक्रिया है वो स्टार्ट हो चुकी है, जिसके लिए जो लास्ट डेट है वो 31 जुलाई 2022 रखी गई है। 31 जुलाई 2022 तक आप इसमें एडमिशन ले सकते हैं। हालांकि ये जो लास्ट डेट है इसे हर बार एक्सटेंड किया जाता है और इस बार भी इसे एक्सटेंड किया जाएगा। तो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं कि IGNOU में आपके जो एडमिशन है वो दो सेशन में होते हैं, एक जुलाई और एक जनवरी। आप दोनों सेशन में ही IGNOU में ऑनलाइन एडमिशन ले सकते हैं। आप ऑनलाइन प्रक्रिया के द्वारा IGNOU में एडमिशन करवा सकते हैं। इसके बाद IGNOU में दो तरह से एडमिशन होते हैं। IGNOU में आपको जो प्रोग्राम है वो दो तरह से ऑफर किए जाते हैं, एक ओडीएल और एक ऑनलाइन। अब स्टूडेंट्स का कंफ्यूजन है ये ऑनलाइन और ये ओडीएल क्या है। तो ओडीएल आपका ओपन डिस्टेंस लर्निंग, जिसे हम ओपन से भी कहते हैं। अगर आप ओपन से जो प्रोग्राम करते हैं, ज़्यादातर जो IGNOU में स्टूडेंट्स हैं वो ओपन से यानी ओडीएल मोड में ही प्रोग्राम करते हैं। और कुछ प्रोग्राम आपको ऑनलाइन भी ऑफर किए जाते हैं जो आपके वो ऑनलाइन प्रोग्राम होते हैं, यानी उसमें आपकी सारी चीज़ें ऑनलाइन होती हैं, वो आपको ऑनलाइन प्रोग्राम ऑफर किए जाते हैं। और दो सेशन में आपको प्रोग्राम ऑफर किए जाते हैं यहाँ पर, एक जुलाई और एक आपका जनवरी। तो अभी जुलाई 2022 सेशन के एडमिशन स्टार्ट हो गए हैं। अब इस एडमिशन के लिए कौन-कौन से प्रोग्राम आपको ऑफर किए गए हैं तो ये आपको कैसे चेक करना है। तो सबसे पहले आपको एडमिशन पोर्टल पर आना है, यहाँ पर आपको प्रोग्राम इन्फॉर्मेशन में जाना है। जब आप प्रोग्राम इन्फॉर्मेशन में जाएंगे तो यहाँ पर आपको 200 से भी ज़्यादा प्रोग्राम दिए गए हैं। यहाँ पर आप कोई सा भी प्रोग्राम सर्च करके देख सकते हैं। यहाँ पर आपको बैचलर डिग्री का कोई भी प्रोग्राम या फिर Master Degree का कोई भी प्रोग्राम, सर्टिफिकेट, डिप्लोमा या पीजी डिप्लोमा, IGNOU के आप किसी भी प्रोग्राम में एडमिशन लेना चाहते हैं तो यहाँ आप सिंपली क्या करना है, आपको उस प्रोग्राम के ऊपर क्लिक करना है, then उसकी जो डिटेल है वो ओपन होकर आ जाएगी। जैसे कि यहाँ पर आपको ये प्रोग्राम ACE, अगर आपको ये प्रोग्राम चेक करना है तो आपको यहाँ पर रीड मोर के ऊपर क्लिक करना है, then इस प्रोग्राम के बारे में जो डिटेल है वो ओपन होकर आ जाएगी। इसके बाद अगर कोई आप प्रोग्राम सर्च करना चाहते हैं, जैसे कि आप बीए करना चाहते हैं तो यहाँ BAG सर्च करना है, आपके सामने ये प्रोग्राम ओपन होकर आ जाएगा BAG। यहाँ पर आपको सर्च करना है तो यहाँ पर BAG के बारे में डिटेल ओपन होकर आ जाएगी, यानी कि ओपन डिस्टेंस लर्निंग, यानी कि ये ओडीएल प्रोग्राम है, ये आपको 3 इयर्स के लिए ऑफर किया जाता है। इंग्लिश हिंदी दोनों मीडियम में आप ये प्रोग्राम कर सकते हैं। इसके बाद इसके लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जो है 10+2 है।
इसके बाद इसका जो फीस स्ट्रक्चर है वो यहाँ पर आपको बताया गया है। इसके बाद आपके लिए यहाँ पर एक बिग अपडेट ये है कि IGNOU ने आपकी जो फीस है उसमें चेंजेस किया है। इसके लिए मैंने पहले से भी एक वीडियो बनाया है जिसमें आपको बताया IGNOU ने आपकी जो फीस है उसमें चेंजेस किया है। IGNOU ने टोटल 35 ऐसे प्रोग्राम है जिसकी जो फीस है उसे बढ़ा दिया गया है। आपकी फीस तो बढ़ाई है, साथ के साथ पहले रजिस्ट्रेशन चार्ज दो सौ रुपये हुआ करता था। जब आप एडमिशन लेते हैं IGNOU में न्यू तो उसमें आपको दो सौ रुपये रजिस्ट्रेशन चार्ज देने होते हैं। पर इस बार एडमिशन के लिए जुलाई 2022 का जब आप एडमिशन लेते हैं तो यहाँ पर आपको रजिस्ट्रेशन चार्ज तीन सौ रुपये एक्स्ट्रा से देने होते हैं। ये दो सौ से बढ़ाकर तीन सौ कर दिया है, यानी सौ रुपये एक्स्ट्रा चार्ज यहाँ पर और बढ़ा दिया है, जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे हैं। तो आपका जो रजिस्ट्रेशन चार्ज है वो दो सौ से तीन सौ रुपये हो गया है। तो ऐसे आपको अपने प्रोग्राम के बारे में चेक करना है कि ये आपका जो प्रोग्राम है इसके बारे में आपको यहाँ से सारी डिटेल देखने को मिल जाएगी। आप कोई प्रोग्राम करना चाहते हैं, जैसे कि आपने आपको सर्च करना है यहाँ पर Mcom, आप Mcom करना चाहते हैं, यहाँ पर सर्च किया आपने Mcom, तो यहाँ पर Mcom ओपन होकर आ जाएगा। आपको सिंपली इसके ऊपर रीड मोर पर क्लिक करना है। इसके बाद Mcom की जो डिटेल है वो ओपन होकर आ जाएगी। आप यहाँ से देख सकते हैं कि आपको Mcom प्रोग्राम करना है तो इसके लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, फी स्ट्रक्चर क्या है, ये प्रोग्राम इंग्लिश हिंदी दोनों मीडियम में है, इसका ड्यूरेशन क्या है, ये सारी चीज़ें आप यहाँ से देख सकते हैं। आपको यहाँ पर प्रोग्राम इन्फॉर्मेशन पे क्लिक करना है, यहाँ पर आपको सारे प्रोग्राम मिल जाएंगे। आप जो भी प्रोग्राम यहाँ से करना चाहते हैं आप यहाँ से सिंपली उसके बारे में पहले अच्छी तरह से उसकी डिटेल पढ़ लें, उसके बारे में आप अच्छे से पढ़ लें कि वो प्रोग्राम जो है आपको जो ऑफर किया जा रहा है उसमें क्या-क्या बताया गया है, कौन-कौन से सब्जेक्ट हैं, क्या-क्या डिटेल है, क्या-क्या फी स्ट्रक्चर है, उसका क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, वो सारी चीज़ें आप यहाँ से देख सकते हैं। इसके बाद दोस्तों आप यहाँ से सिंपली क्या कर सकते हैं, आपको यहाँ से प्रोस्पेक्टस डाउनलोड करना है। आप यहाँ से प्रोस्पेक्टस डाउनलोड करके भी इसमें से चेक कर सकते हैं। यहाँ पर आपको प्रोस्पेक्टस दिया हुआ है। प्रोस्पेक्टस में आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी कि ये जो आपका प्रोग्राम है ये आपको कौन-कौन से प्रोग्राम ऑफर किए जाते हैं, इसमें आपको उस प्रोग्राम में कौन-कौन से सब्जेक्ट ऑफर किए जाते हैं, ये सारी चीज़ें आपको उस प्रोस्पेक्टस में देखने को मिल जाएंगी। जैसे कि आप यहाँ पर ये प्रोस्पेक्टस देख रहे हैं, इस प्रोस्पेक्टस में आपको देखने को मिलेगा कि आपको कौन-कौन से प्रोग्राम ऑफर किए जाते हैं, जैसे बैचलर ऑफ आर्ट्स बीए, इसके बाद bachelor of commerce BCom, BSc, BCA, BLIS, इसके बाद bachelor of arts tourism studies, BSWG, bachelor of social work, इसके बाद BBRL, बैचलर ऑनर्स के कौन-कौन से प्रोग्राम आपको ऑफर किए जाते हैं, इसके बाद मास्टर डिग्री के कौन-कौन से प्रोग्राम आपको ऑफर किए जाते हैं। तो आप एडमिशन लेने से पहले आप इस प्रोस्पेक्टस को एक बार चेक कर लें कि आप किस चीज़ में एडमिशन लेना चाहते हैं। आप जो भी प्रोग्राम कर रहे हैं उस प्रोग्राम के बारे में अच्छे से पहले पता कर लें। अच्छे से पता करने के बाद उसके बारे में जो भी डिटेल है, उसका फीस स्ट्रक्चर, सारी डिटेल आप चेक करने के बाद ही आप एडमिशन लें।
अगर आपको किसी और सब्जेक्ट में या प्रोग्राम में एडमिशन लेना है तो आप उस प्रोग्राम के बारे में सबसे पहले पढ़ लें कि यहाँ पे आपको कौन सा प्रोग्राम करना है। जो भी आपको प्रोग्राम करना है सिंपली यहाँ पे जैसे कि आपको मास्टर ऑफ आर्ट्स फिलोसफी करना है तो आपको 117 पेज पे जाना है। यहाँ पर जब आप वहाँ पर जाते हैं तो उसके बाद आपको यहाँ पर सब्जेक्ट देखने को मिल जाएगा। जो भी आप प्रोग्राम करना चाहते हैं, जैसे कि आप यहाँ पर कोई प्रोग्राम करते हैं, यहाँ पर आपको सारे प्रोग्राम देखने को मिल जाएंगे। जैसे जैसे कि आप master of arts political science करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको इसके बारे में एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, मीडियम, इसका ड्यूरेशन क्या है, फीस स्ट्रक्चर क्या है। इसके बाद ये प्रोग्राम जनवरी और जुलाई दोनों आपको सेशन में ऑफर किया जाता है। आपको फर्स्ट ईयर में कौन से सब्जेक्ट पढ़ने को मिलेंगे, सेकेंड ईयर में आपको कौन से सब्जेक्ट पढ़ने को मिलेंगे, ये सारी चीज़ आपको यहाँ से देखने को मिल जाएगी। इसलिए आप प्रोस्पेक्टस में ये सारी डिटेल चेक कर सकते हैं। इसके बाद आपको एडमिशन लेना कैसे, जब ये सारी डिटेल आप चेक कर लेते हैं इसके बाद आपको एडमिशन कैसे लेना है, तो सिंपली आपको एडमिशन लेने के लिए सबसे पहले आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिया हुआ है click here for new registration, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। इसके बाद जब आप इसके ऊपर क्लिक करते हैं तो आपको यहाँ पर सबसे पहले क्या करना है, यूज़र नेम, यानी आपको यहाँ पर कोई भी यूज़र नेम अपना बनाना है। आपका फुल नेम आएगा, इसके बाद ईमेल आईडी आएगी आपकी, ईमेल एड्रेस दोबारा से आपको फिल करना है, आपको पासवर्ड यहाँ पर क्रिएट करना है। उसके बाद आपको री एंटर दोबारा से पासवर्ड यहाँ पर आपको वही फिल करना है, आपका मोबाइल नंबर आएगा, कैप्चा कोड फिल करने के बाद रजिस्टर करना है। रजिस्टर करते हैं तो आपके पास एक ओटीपी आएगा, देन आपका अकाउंट क्रिएट हो जाएगा। जब आपका अकाउंट क्रिएट हो जाएगा इसके बाद आपको सिंपली क्या करना है, यहाँ पर आपको लॉगिन करना है। लॉगिन करने के बाद आपका अकाउंट ओपन होने के बाद आपके सामने यहाँ पर एक पेज ओपन होकर आएगा जिसमें आपको अपने एडमिशन से रिलेटेड आपको क्वालिफिकेशन, आपको एडमिशन फॉर्म फिल करना है, आपको आगे का प्रोसेस करना है, यानी पेमेंट करनी है, सब्जेक्ट चूज़ करने हैं, आपको कहाँ पे स्टडी सेंटर लेना है, कौन सा रीजनल सेंटर लेना है, ये सारी डिटेल आपको पर्सनल डिटेल या फिर क्वालिफिकेशन, ये सारी डिटेल आपको भरनी है। देन आपका एडमिशन का प्रोसेस पूरा हो जाएगा। तो ऐसे आप एडमिशन ले सकते हैं। तो दोस्तों ये सारी इन्फॉर्मेशन थी जिसमें आपको बताया गया कि आपकी आपका जो एडमिशन का प्रोसेस है वो स्टार्ट हो चुका है। जुलाई 2022 सेशन के जो एडमिशन वो स्टार्ट हो चुके हैं और 31 जुलाई इसके लिए लास्ट डेट रखी गई है। अगर अगर आपको एडमिशन के रिगार्डिंग कोई भी डाउट है, एडमिशन लेना चाहते हैं, अगर एडमिशन के रिगार्डिंग आपको कोई भी गाइडेंस चाहिए तो आप मुझे डायरेक्टली मुझे Call कर सकते हैं call me for app के जरिए, जिसका लिंक आपको मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, या फिर आप मुझे डायरेक्टली मेरे टेलीग्राम या इंस्टाग्राम पे मैसेज करके आप वहां से एडमिशन के रिगार्डिंग जो भी आपको क्वेरी है वहां से सॉल्व कर सकते हैं। तो दोस्तों I hope आपको वीडियो समझ आई होगी। दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।